सितंबर में यूपी के गाजियबाद से आई इन तस्वीरों ने देश को दहला दिया था जब कुट्टे के काटने से एक बच्चे को रेविस जैसी जानलेवा विमारी हो गई थी और उसने अपने पिता की गोद में तडप तडप कर दम तोड़ दिया था लाग कोशिशों के बावजूद ऐसे मामले थमने का नाम नहीं ले रहे हैं गाजियबाद के इस जिला संयुक्त अस्पताल में किसी काम से अगर आप जा रहे हैं तो सावधान हो जाईए कहीं पीछे से आकर डॉक्स का गैंग आप पर अटैक न कर दे इस परिसर में भी कुट करते हैं जो अचानक से लोगों पर अटैक कर देते हैं चाहें आप सीधे जा रहे हैं और वो पीछे से आएंगे और आपके पैर को काट लेंगे और यहां के लोग इससे काफी डरे हुए हैं क्योंकि यह घटनाय बैक टू बैक हुई है किसी डॉक्टर को काठा तो किसी मरी इसको काठा और यहां आने जाने वाले लोगों को भी यह कुत्ते नहीं बकषते हैं कुत्तों के हमले से एक डॉक्टर तीन वर्डबॉय एक इलेक्रिशियन समेत अब तक लगभग दस से ज्यादा लोग घायल हो चुके हैं वहां रहने वाले लोग हमेशा तहशत में रहते हैं कि कहीं पीछे से आकर कोई कुत्ता काट न ले जिला प्रशासन और नगर निगम के अधिकारियों से शिकायत भी की लेकिन कुछ नहीं हुआ अस्पताल के चिकित सक्ट डॉक्र आश्रीश त्रिपाठी का कहना है कि यह कोट का ही आदेश है कि जो जहां है वो डॉग वहीं रहे इसलिए हम डॉग्स को हटा नहीं सकते वहीं अस्पताल प्रशासन की दलील है कि उन्हें कुट्टों के हमले के बारे में पता ही नहीं था जैसा नियम होगा वैसी कारवाई करेंगे नियमों का पालन जरूरी है लेकिन जिला संग्युक तस्पताल में बढ़ते कुट्टों के आतंक का जल्द समाधान निकालना भी जरूरी है कुट्टों को यहां से हटाया जाना जरूरी है क्योंकि एग्रेसिव नेचर के हो चुके हैं और एक के बाद एक हटाएं यहां पर की जा रही है को रहे हैं भारत एक्सपेस कर से बाद कर्णों कि एक तक हैं भार एक्सपेसिव ने जाएवसिव ने भी जाएग्स